नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और जो भी छात्र एवं छात्राएं जो है इच्छुक है डीएलएड करने के लिए, उनका जो है आवेदन 2023 से 25 सत्र के लिए जो है आज से शुरू किया जाना है। जैसा कि आज के आप अखबार की रिपोर्ट में देखेंगे, डीएलएड छात्रों का जो है आज से निबंधन यानी कि आज से registration जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आप सभी कर सकते हैं। जैसा कि 10 जनवरी से बताया गया था पूर्व में कि आपका डीएलएड के लिए registration स्टार्ट हो जाएगा एंट्रेंस एग्जाम के लिए, बट वेबसाइट जो है प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा था, तो यहाँ पे घोषणा कर दिया गया कि आज से आप सभी जो है अपना फॉर्म भर सकते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जो है diploma in elementary education DElEd पाठ्यक्रम में जो है नामांकन लेने वाले छात्रों के लिए जो है निबंधन तिथि जारी कर दी है। और प्रशिक्षण सत्र 2023 से 25 में जो है नामांकन लेने वाले छात्रों का जो है 24 जनवरी से 6 फरवरी तक जो है निबंधन करवाना मतलब करवा सकेंगे। यहाँ पे जो है पिछले वर्ष भी जो है आपको यही कोई 25 फरवरी के 25 फरवरी कह रहा हूँ, पिछले वर्ष जो है आपको 25 जनवरी के आसपास से जो है फॉर्म भरने का जो है डेट दिखा था, जो कि आपको 7 फरवरी तक चला था। इस बार भी देखने को मिल रहा है 24 फरवरी से लेकर के 6 फरवरी तक जो है आपको एंट्रेंस एग्जाम के लिए जो है फॉर्म भरने का डेट दिया गया है। जो भी छात्र एवं छात्राएं डीएलएड करने के लिए इच्छुक हैं और एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना चाह रहे हैं, तो आप लोग जो है फॉर्म भर दीजिए। आज से जो फॉर्म भराने लगा है, फॉर्म भरिएगा। फॉर्म भरने के बाद आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा, उसमें अगर आप पास कर जाते हैं, अच्छे अंकों से पास कर जाते हैं, फिर जो है आपका कॉलेज चयन करने का जो है टाइम आएगा। फिर आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो आपका काफ़ी कम पैसे में ही जो है डीएलएड कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अगर कहीं जा कर के आपको नहीं मिल पाता है कोई गवर्नमेंट कॉलेज, तो आपको प्राइवेट कॉलेज से फिर करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको 1 से 1.5 लाख रुपए के आसपास तक जो है लग सकते हैं डीएलएड करने के लिए। साथ ही रिजर्वेशन कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी जो है सीट्स अवेलेबल रहते हैं, तो वो भी देखना रहेगा आप सभी को। और आप सभी अच्छे से अपनी पढ़ाई करिए। डीएलएड के लिए अगर एंट्रेंस निकालना चाहते हैं तो पढ़ाई करते रहिए और इनके जो भी कोर्स वर्क के जो भी सेट्स है, जो भी इनके मॉक टेस्ट वगैरह है, वो सब आप जो है सॉल्व करते रहिए। आपको इसके जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी वेबसाइट के ऊपर जो है मिल जाएंगे। अगर आपको स्टडी मटेरियल से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए तो हमें जो है नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल आप सभी जो है अपना फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि डेट जो भी दिया गया है उसी डेट के बीच में आपका फॉर्म भरा जाएगा। अंत में अगर आप फॉर्म भरने जाते हैं उसमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, तो आप जो शुरू में ही फॉर्म को भर के रख लीजिए, जिससे कि बाद में आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। साथ ही जो भी स्टूडेंट सोच रहे हैं कि हम कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो डीएलएड करें या फिर बीएड करें, इसको लेकर के हम जो एक प्रॉपर वीडियो बना दे रहे हैं, जो देख करके आप लोग समझ जाइएगा कि आपको डीएलएड करना बेहतर रहेगा या फिर बीएड करना बेहतर रहेगा। अगर आप ये वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।